Construct a triangle ABC whose perimeter is 11.6 centimeter and the base angle are 45 degree and 60 degree. Same question, तो इसको भी अगर उसमें आपका डाउट क्लियर नहीं होगा तो इसमें आपका डाउट पूरी तरह से क्लियर होगा। अगर हो गया होगा तो आप इतना जो होता है इस पोर्शन को वीडियो में स्किप करके नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो, ठीक है। तो चलते इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर देते हैं। तो चलिए, तो क्या करेंगे, तो वही कंसेप्ट, ठीक है। तो इसके लिए क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे एक बार बता देना कि ट्रायंगल है, ट्रायंगल बी है और ये सी है और ये ए है। तो क्या करेंगे, इसको रोटेट करेंगे तो यह यहाँ पे हमारा ए वन आ जाएगा और इसको रोटेट करेंगे तो ए टू आ जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब यह perimeter हो गया, आपको समझा दिए, perimeter हो गया। तो perimeter कितना हो गया, ये 11.6 दिया है और बेस एंगल यह कितना दिया एंगल, ये दिया एक को मान लेते हैं 45, एक को मान लेते हैं 60, ठीक है, यही ना है, ठीक है। तो देखिए, तो यह हमारा perimeter है, तो हम ड्रॉ करते हैं कितना, 11.6। तो देखिए 11.6 ड्रॉ करते हैं सबसे पहले। तो देखिए 11.6 जाने के लिए यहाँ पे क्या करेंगे, तो 6 से हम कितना जाएँगे आगे, तो 11 और 6 17 हुआ, मतलब 17.6, तो 17, तो इसको पेंसिल का यूज करते हैं, 17, ओके, ये पॉइंट हो गया और ये पॉइंट हो गया। तो ये पॉइंट मान लेते हैं अपना x है और ये पॉइंट अपना y है, ठीक है। तो अब देखिए, अब यहाँ पे क्या करेंगे, 45 डिग्री और यहाँ पे 60 डिग्री ड्रॉ करेंगे। क्यों? क्योंकि जब हम इसका एंगल बाइसेक्टर फाइंड आउट करेंगे तो और इसका एंगल बाइसेक्टर फाइंड आउट करें और इसका एंगल बाइसेक्टर जाके इंटरसेक्ट करके आपका ए पॉइंट ला देगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे 45 डिग्री और यहाँ पे 60 डिग्री। तो देखिए, तो 45 ड्रॉ करने के लिए क्या करेंगे, 90 डिग्री पहले, ठीक है। तो यहाँ देखिए आर्क पहले कट करते हैं, उसके बाद जो है फिर से अब उसके बाद अब यहाँ तक 60, देन इसका हाफ करेंगे तो इसमें 60 प्लस 30 90, आपको सब सिखा दिया 90 डिग्री कैसे ड्रॉ करेंगे, 60 डिग्री कैसे ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको मिल गया। तो इस पॉइंट को हम क्या करेंगे, ज्वाइन करते हैं, ठीक है। अब इसका क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं। बाइसेक्ट करना भी जानते हैं किसी भी एंगल कैसे, आप अपने अकॉर्डिंग रेडियस सेट करेंगे और इसको सेंटर लेके और इसको सेंटर लेके एक आर कट करेंगे। आर कट किया, आर कट हो गया यहाँ पे। तो अब इस पॉइंट को और इस पॉइंट को ज्वाइन करेंगे तो कितना, 45 डिग्री, तो 45 डिग्री।
देखिए इस लाइन को ज्वाइन करते हैं, आगे तरफ प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करते हैं, 60 डिग्री ड्रॉ करते हैं। तो 60 डिग्री, तो यहाँ पे आर कट किया, उसके बाद एक आर को यहाँ पे कट किया। अब यही तो हमारा 60 डिग्री फॉर्म हो गया, तो इसको आगे की तरफ प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। अब इसका क्या करेंगे, तो देखिए यहाँ पे 90 डिग्री बनाया, 90 डिग्री 45 बनाया, ठीक है। यह 45 डिग्री एंगल हो गया और यहाँ पे 60 डिग्री हो गया। अब मुझे पॉइंट ए को फा-, फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, दोनों का बाइसेक्टर फाइंड आउट करेंगे। चलते हैं 45 का भी और 60 का भी। देखिए तो यहाँ पे क्या करते हैं, एक रेडियस हटेगा, इसको सेंटर लेके एक आर्क, देन इसको सेंटर लेके एक आर्क, तो उसके बाद इसको प्रोड्यूस करते आगे की तरफ। तो यहाँ पे पॉइंट मार्क कर देते हैं, ठीक है, ठीक है। अब इसका फाइंड आउट करते हैं बाइसेक्टर, एक आर्क कट करेंगे ऊपर की तरफ, देखिए, और इसको सेंटर लेके एक आर्क कट करते हैं, ठीक है। तो यह पॉइंट अपना मिल गया। अब इसको पॉइंट को हम मिलाते हैं, ठीक है। तो यही पॉइंट जो है, देखिए दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं यहाँ पे, तो यही पॉइंट जो है अपना क्या हो गया, ए हो गया, ए मिल गया। अब फाइंड आउट करना है बी जो है सी कहाँ इस, इस लाइन पे, तो उसके लिए क्या करेंगे, ए एक्स ए का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर फाइंड आउट करेंगे, और वह परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहां पे एक्स वाई कट करेगा वो अपना बी होगा। उसी तरह ए वाई का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर फाइंड आउट करेंगे और इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहां पे एक्स वाई कट करेगा वह सी होगा, ठीक है। तो चलते हैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक आर्क कट करते हैं और एक आर्क यहाँ कट करते हैं। उसी तरह इसको सेंटर लेके एक आर्क ऊपर एक आर्क नीचे कट करते हैं, ठीक है। अब दोनों को ज्वाइन करते हैं, ठीक है। तो देखिए, तो ज्वाइन करते हैं तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर तो यहां पे कट हुआ, ठीक है। अब फिर से ए वाई का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर फाइंड आउट करेंगे, ए वाई का, तो that means इसका बाइसेक्टर का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, एक आर्क यहां एक आर्क इधर कट हो गया, ठीक है। उसी तरह ए को इसको सेंटर लेके आर्क यहां एक आर्क यहां कट हो गया, ठीक है। अब फिर से इसको एक लाइन से ज्वाइन करेंगे, जब इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर एक पॉइंट मार्क कर देते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे कट हुआ। इसका मतलब जो है जब एक्स ए का या एक्स ए एक्स लाइन का जब परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हमने ड्रॉ किया और वह परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जो एक्स वाई को इस पॉइंट पे कट किया, तो इसको हम कहेंगे ये बी पॉइंट है। और ये जो होता है जब ए वाई का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किया जो कि एक्स वाई को एट पॉइंट ए, इसको मान लेते हैं सी पॉइंट पे कट किया। ठीक है, तो देखिए अपना ए, ए पॉइंट भी, बी पॉइंट भी और सी पॉइंट भी तीनों मिल गया। तो सभी पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे तो अपना ट्रायंगल जो होता है एबीसी मिल जाएगा। ठीक है, तो देखिए एबीसी ट्रायंगल मिल गया। ठीक है, एबीसी ट्रायंगल।